भाई आजकल के महंगाई भरे जमाने में अगर आप एक entry level gaming PC build करते हो जिसके अंदर आपको 1080p gaming करनी है अच्छे खासे लेवल की, वहां पे भैया खर्चे आज भी अच्छे खासे मोटे हो जाते हैं। मतलब 50,000, 60,000, 70,000 में तो मतलब स्टार्टिंग है, इससे कम में तो गेमिंग का हिसाब किताब बन ही नहीं सकता। लेकिन AMD के जो APUs हैं इसको हम कैसे भूल सकते हैं। AMD के 5000 सीरीज के APU के ऊपर हमने वीडियो बना रखी थी, क्या बढ़िया रिस्पॉन्स आपने दिया था एंड वो उस टाइम पे क्या सही परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा था भाई। एंड 8000 सीरीज के APU की इतनी डिमांड मेरे को मिल रही थी कमेंट सेक्शन में कि भैया आपके क्या थॉट्स हैं, कैसी परफॉर्मेंस देगा, जरा रिव्यू कर दो। तो भाई AMD की तरफ से हमारे पास आ गया AMD Ryzen 7 8700G APU and this video is made in collaboration with AMD। लेकिन मैं अपने सारे थॉट्स आपके साथ शेयर करूंगा कि 1080p gaming अगर आपको उस पर करनी है, आपका बजट ज्यादा नहीं है, आप एक ग्राफिक कार्ड के साथ पीसी बिल्ड नहीं करना चाहते, एंट्री लेवल आपको गेमिंग करनी है प्लस प्रोडक्टिव टास्क भी करने हैं, वो इसके अंदर कैसे कैसे पॉसिबल हो पाएंगे वो सारी चीजें हम कवर करेंगे। अब तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा भैया APU क्या है, हमने तो CPU सुना था, GPU सुना था। बेसिकली जिसके अंदर CPU और GPU combined होते हैं उसको कहते हैं APU, जिसकी फुल फॉर्म है एक्सेलरेटेड प्रोसेसिंग यूनिट। अभी इसके अंदर एक ही चिप के ऊपर हमारा CPU भी होता है, GPU भी होता है, जिसको हम iGPU कहते हैं। जैसे आप नॉर्मली कोई और प्रोसेसर लगा रहे हो, फॉर एग्जांपल AMD का X series का प्रोसेसर लगा रहे हो, उसके अंदर आप डिस्प्ले आउटपुट नहीं ले सकते, आपको डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड लेना पड़ता है। वैसे जो डिस्प्ले आउटपुट वाली चीज है ये Ryzen 5000 series तक एप्लीकेबल थी, 7000 सीरीज के बाद तो हमारे को सारे प्रोसेसर से डिस्प्ले आउटपुट मिलना शुरू हो गया था। लेकिन इन APUs के साथ ना आपको ग्राफिक कार्ड की नीड ही नहीं है, ये डिस्प्ले आउटपुट भी देंगे और अच्छी खासी ग्राफिकल परफॉर्मेंस भी देते हैं। जैसे अगर आप एंट्री लेवल गेमिंग करना चाहते हो, कंटेंट क्रिएटर आप हो, तो उन सब चीजों में काम आ जाएंगे। और इस APU का अच्छा खासा लाइनअप आपको मिल जाएगा। सबसे स्टार्टिंग होती है AMD Ryzen 5 8500G आएगा, फिर Ryzen 5 8600G आएगा और Ryzen 7 8700G हम रिव्यू कर ही रहे हैं इस वीडियो में। एंड इस APU की प्राइसिंग आज की डेट में हमारे को 31,200 के आसपास मिल जाएगी। एंड उसके अलावा भी अगर हम PC build वगैरह भी करते हैं तब भी अच्छी खासी कॉस्टिंग में ये APU हमारे को पड़ जाता है। Ryzen 7 की बात मैं कर रहा हूँ, 50, 60, 70 हजार के पीसी में मतलब i5 Ryzen 5 लगता है, वो भी ओल्ड जेन। ये अच्छे खासे कोर थ्रेड्स के साथ आता है। सारी चीजें कवर करेंगे। सबसे पहले तकनीकी बातें कर लेते हैं। ये आता है 8 कोर 16 थ्रेड्स के साथ, 5.1 गीगाहर्ट्ज की बूस्ट क्लॉक स्पीड हमारे को यहाँ पे मिलती है। 4 नैनोमीटर बेस CPU हमारा है, यानी कि काफी पावर एफिशिएंट है, ज्यादा मतलब ऐसे बड़ी पावर सप्लाई की आपको नीड नहीं पड़ेगी। एंड ये हमारा AM5 base CPU है, यानी कि AM5 socket वाला मदरबोर्ड आपको चाहिए होगा। और ये APU unlocked भी है, इन फ्यूचर अगर आपको ओवरक्लॉकिंग करनी हो तो वो भी आप इसके ऊपर कर पाओगे। एंड अगर बात करते हैं इसकी ग्राफिकल पावर के बारे में, तो यहाँ पे हमारे को AMD Radeon 780M graphics मिलते हैं जो आते हैं 12 ग्राफिक कोर काउंट के साथ, और ये RDNA 3 पे बेस्ड है। और ये जो GPU है ये आता है 12 कंप्यूट यूनिट्स के साथ, 768 स्ट्रीम प्रोसेसर आपको इसके अंदर मिलेंगे, 24 AI accelerators यहाँ पे आपको मिलेंगे। AI वाला मामला पूरा चल रहा है आजकल इंडस्ट्री में, तो AI भी ये हैंडल कर लेगा। और साथ में 12 रे एक्सेलरेटर्स भी आपको मिल जाएंगे। भाई APU के अंदर रे एक्सेलरेटर्स मतलब समझ रहे हो आप किस लेवल की परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस वाला पार्ट पे सीधा स्किप नहीं करना, सारी चीजें सुनो, फिर परफॉर्मेंस की बात भी करेंगे। और यहाँ पे हमारे को 48 TMUs मिल जाएंगे, which is texture mapping unit, and 32 ROP मिल जाएंगे, रेंडर आउटपुट यूनिट। ये बेसिकली जितनी भी सारी चीजें हैं आपकी गेमिंग और प्रोडक्टिविटी में बहुत सही तरीके से काम करती हैं। बाकी डे टू डे टास्क करना वो तो मतलब एकदम कप ऑफ टी है इसके लिए। प्लस इस APU के साथ आप 4K display output भी ले सकते हो अगर आपके मदरबोर्ड में डिस्प्ले आउटपुट के लिए HDMI या DP port वगैरह है तो। और साथ में मल्टी स्क्रीन कनेक्टिविटी भी इस APU के साथ आपकी हो जाएगी। एंड जैसे कि भाई 2024 चल रहा है, AI वाला मामला हर जगह, AMD ने बोला भाई साहब हम क्यों पीछे हट जाएं, तो इसके अंदर हमारे को मिलता है world first neural processing unit desktop processor के अंदर, जो बेस्ड है AMD के XDNA architecture के ऊपर। एंड अगर Test Bench के बारे में बात करते हैं तो APU हमारा Ryzen7 8700G हम यूज कर ही रहे हैं। और यहाँ पे जो हमारा मदरबोर्ड है वो है ASRock B650M Pro RS, और जो रैम हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं 32 GB की DDR5 T4 की तरफ से। और वैसे ये processor maximum 5200 megahertz clock speed RAM support करता है, लेकिन AMD की एक्सपो टेक्नोलॉजी के थ्रू हम रैम को ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। तो जो हम रैम इसके अंदर यूज कर रहे हैं वो एक्चुअल 6000 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड पे ही यूज कर रहे हैं, एकदम तगड़ी परफॉर्मेंस के लिए। और APU build में जितनी ज्यादा डुअल चैनल में रैम होना उतनी ज्यादा आपको बेटर ग्राफिकल परफॉर्मेंस मिलेगी, क्योंकि जो हमारी ग्राफिकल परफॉर्मेंस है वो रैम शेयरिंग के साथ चलती है। तो ज्यादा रैम डुअल चैनल में ज्यादा तगड़ी परफॉर्मेंस आपकी गेमिंग या कोई भी प्रोडक्टिव टास्क के अंदर। एंड अगर आप बात करते हैं परफॉर्मेंस की, परफॉर्मेंस के मामले में ये बढ़िया नंबर निकाल के देता है। सबसे पहले Cinebench R23 16,000 plus multi core का score and 1700 plus single core, बहुत अच्छा खासा नंबर है। और यहीं पे Geekbench 6 का स्कोर आप देख सकते हो, यहाँ पे भी एकदम बढ़िया स्कोर ये निकाल के दे गया। एंड इसका जो iGPU है ना उसका भी स्कोर निकाल के मैं देख रहा था भाई 31,000 प्लस, मतलब अच्छे खासे गेमिंग लैपटॉप के OpenCL देखते ना उससे भी अच्छे स्कोर निकाल के दे रहा है। उसके बाद ब्लेंडर बेंचमार्क निकाल के देखा 235 के आसपास स्कोर निकाल गया। ऑब्वियसली 3D वाली ताकत इतनी ज्यादा नहीं है इसके अंदर। क्रॉस मार्क का बेंचमार्क आप अपने सामने देख सकते हो फॉर कंपैरिजन। एंड उसके बाद PC mark 10 7500 के आसपास, अंदाजा लगा सकते हो कितना पावरफुल APU है। एंड लास्टली हमारा 3D mark time spy, जिसके अंदर भाई CPU score 10,000 plus and even GPU score में भी अच्छे खासे नंबर निकाल के देगा। एंड एवरेज स्कोर हमारा 3000 के आसपास है, जो कि बढ़िया है। और अब बात कर लेते हैं ग्राउंड रियलिटी वाली परफॉर्मेंस की। भाई इसके ऊपर हमने करी 4K 60 FPS की वीडियो एडिटिंग, जैसी हमारी वीडियो रिकॉर्ड होती है। एंड भाई क्या बढ़िया परफॉर्मेंस निकाल के दिया, एकदम मक्खन वाला हिसाब किताब है। इवन अगर हम वीडियो एक्सपोर्ट भी करते हैं ना, एक्सपोर्टिंग के टाइम्स भी काफी अच्छे खासे कम हमारे को मिलता है। एग्जैक्ट डेडिकेटेड GPU वाली परफॉर्मेंस तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बट एक APU के हिसाब से अच्छी परफॉर्मेंस मैं यहाँ पे कह सकता हूँ। और वैसे भी आपने मेहनत करके इतनी बड़ी टाइमलाइन बनाई, इतनी बड़ी एडिटिंग करी, आप एक्सपोर्टिंग देखोगे बैठ के, थोड़ा चिल मारो, चाय वाय पियो, इतने एक्सपोर्ट होती रहेगी वीडियो। एंड अगर बात करते हैं फोटोशॉप की, इलस्ट्रेटर वगैरह की, वो इस पर बढ़िया चल जाता है। मल्टीटास्किंग करनी हो, कितनी भी एप्लीकेशन खोल लो, कितने ब्राउजर में टैब खोल लो, ये APU lag होने का भाई कोई नाम ही नहीं लेता। एक तो हमने देखो रैम भी अच्छी खासी यूज करी है, प्लस ये भी अच्छा खासा पावरफुल है, तो वहां पे परफॉर्मेंस हमारे को बढ़िया मिल जाती है। और अगर बात करते हैं ग्राफिक्स इंटेंसिव टास्क की, तो आपने जैसे कि गीकबेंच का OpenCL score देखा या 3D mark time spy का स्कोर देखा, तो नंबर्स यहाँ पे हमारे को ठीक ठाक मिल रहे हैं एक APU के हिसाब से। डेडिकेटेड GPU के हिसाब से हम वैसे कंपेयर कर भी नहीं सकते। तो यहाँ पे आप entry level GPU intensive task भी इसके ऊपर कर सकते हो। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बोला रैम अच्छी खासी होनी चाहिए, तो आप एंट्री लेवल वाला आफ्टर इफेक्ट्स आपको चलाना हो वो आप इसके ऊपर चला पाओगे। उसके अलावा 3D modelling वाले भी टास्क आप कर पाओगे, लेकिन बहुत एंट्री लेवल वाले। देखो उसके ऊपर जैसे जैसे आपके टास्क बढ़ेंगे, आपकी लेयर्स बढ़ेंगी, प्रोजेक्ट बड़ा होगा, तो GPU की देखो नीड तो पड़ेगी। लेकिन क्या दिक्कत है अगर आपने इसके साथ पीसी बिल्ड कर लिया, बाद में GPU लगा लो। वैसे GPU के मामले में ना एक कैच है जिसके बारे में कंक्लूजन में बात करूंगा। और जब इतनी परफॉर्मेंस की बात कर ली तो थोड़े गेम टेस्ट करने तो बनते हैं। 1080p पे हमने इसके ऊपर गेम टेस्ट करे हैं एंड जो भाई परफॉर्मेंस ने निकाल के दी ना, आप गेम टेस्ट पर नजर मारो, फिर कंक्लूजन की बात करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वैलोरेंट से, और यहाँ पे ना लो सेटिंग्स में हम इसको टेस्ट कर रहे हैं क्योंकि APU में हमारे को ज्यादा से ज्यादा FPS निकाल के देखने थे। तो यहाँ पे आराम से हमारे को 250 260 एवरेज FPS मिल रहा है। तो अगर आप मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे भी खेलोगे ना तो भी अच्छे खासे FPS निकाल के दे देगा। एंड अगर यहाँ पे आपको स्टैट्स समझ में नहीं आ रहे, सबसे ऊपर हमारे GPU के स्टैट्स हैं, और GPU की वॉटेज और CPU की वॉटेज सेम इसलिए क्योंकि APU वाला बिल्ड है हमारा। बाकी क्लॉक स्पीड आपको डिफरेंस मिलेगी। उसके नीचे मेमोरी आ रही है हमारी, जो iGPU की मेमोरी होती है, जो रैम शेयरिंग के हिसाब से आपको दिखा रहा है। उसके अलावा CPU के स्टैट्स, रैम और FPS आपके सामने आ ही रहे हैं। एंड उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं CS2, and ये सारे गेम हम 1080p पे टेस्ट कर रहे हैं। CS2 में भी प्रीसेट हमने लो पे रखा है क्योंकि काफी ज्यादा ग्राफिक्स इंटेंसिव गेम ये हो चुका है। एंड ये लो सेटिंग्स पे आराम से 200 एवरेज FPS निकाल के दे रहा है। और भाई इसकी CPU की वॉटेज देखो आप, 85-90 वॉट तक पावर ये पुश कर रहा है, तो आप पावर का अंदाजा लगा सकते हो उसका। उस वजह से हमारे को FPS भी अच्छे खासे मिल रहे हैं। बाकी अगर आप चाहो तो सेटिंग्स थोड़ी बहुत बढ़ा के भी गेम खेल सकते हो, ये थोड़ा पीक दिखा दिया मैंने आपको। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं GTA 5 and settings को रखा है नॉर्मल पे, सारा कुछ जो मतलब बैलेंस्ड होता है। और यहाँ पे नॉर्मल सेटिंग्स पे आराम से 100 एवरेज FPS मिल रहा है भाई। तो आराम से अगर आप हाई या वेरी हाई पे भी खेलोगे तो 60 एवरेज FPS आप निकाल पाओगे इससे। उसके बाद टेस्ट कर रहे हैं फार क्राई 6 एंड यहाँ पे प्रीसेट को हाई पे रखा है। FSR मिलता है इसके अंदर हमारे को, तो FSR भी हम टेस्ट करके देख रहे हैं। एंड भाई आपके सामने FPS है 1080p high preset पे 40-45 एवरेज एंड FSR लगाने के बाद 60-70 FPS। मतलब APU देख रहे हो कहाँ पहुंच गए हैं, कहाँ पहले नॉर्मल टास्क भी नहीं करवा पाते थे। उसके बाद Forza Horizon 5 1080p पे टेस्ट करें, प्रीसेट हाई रखा है, इसके अंदर भी FSR का सिनेरियो सेम रखा है हमने। एंड Forza Horizon में भी आराम से 60 प्लस FPS मिल रहा है, 60 to 70 दोनों सिनेरियो के अंदर, जो कि काफी सही है हाई सेटिंग्स के हिसाब से। एंड उसके बाद टेस्ट करें RDR2, settings को रखा है यहाँ पे मीडियम पे, ऊपर फेवर क्वालिटी दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर आप नीचे के स्टैट्स देखोगे तो मीडियम लो का मिक्सचर आ रहा है। और FSR मिलता है इसके अंदर हमारे को, तो FSR भी हम टेस्ट करके देख रहे थे। FSR से ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ा, लगभग 5 to 10 FPS का इंपैक्ट पड़ा है। लेकिन अगर आप वैसे परफॉर्मेंस देखोगे तो क्या बढ़िया निकाल के दे रहा है। मतलब RDR2 जैसा गेम 40-50 FPS पे आप खेल पा रहे हो, मतलब ग्राफिक कार्ड है ही नहीं भाई, विदाउट ग्राफिक कार्ड चल रहा है। उसके बाद टेस्ट करें Call of Duty Warzone 2.0 and preset को बेसिक रखा भाई क्योंकि बहुत डिमांडिंग गेम है ये। FSR इसके अंदर भी मिलता है, उसका सिनेरियो भी आपके सामने है। और बेसिक सेटिंग्स पे 70, 80, 90 एवरेज FPS, बढ़िया गेम प्ले, मतलब e sports Call of Duty Warzone जैसा। Warzone के अंदर तो भाई ग्राफिक कार्ड तो मैंडेटरी हो जाता है कि नहीं अगर अच्छे FPS चाहिए, या लोएस्ट सेटिंग्स पे आप प्लेबल बढ़िया फ्रेम रेट ले पा रहे हो। एंड उसके बाद स्पाइडरमैन माइल्स मोरालेस प्रीसेट को मैंने मीडियम पे रखा है, ज्यादा वेरी हाई या हाई की तरफ नहीं जाएंगे। और FSR का सिनेरियो सेम रखा है एंड इसके अंदर भी 40, 50, 60 एवरेज FPS मिल रहा है दोनों सिनेरियो में। और उसके बाद ना रे ट्रेसिंग में मैं इसके अंदर टेस्ट करने की कोशिश कर रहा था, मुझे पता है ये चीज सही नहीं है, मैंने कहा चलो फिर भी मीडियम हाई करके देख लेते हैं एक बार रे ट्रेसिंग। और भाई रे ट्रेसिंग लगाने के बाद भी 30-35 FPS मिल रहा है, जो कि ठीक ठाक प्लेबल थे, मतलब ज्यादा प्लेबल भी नहीं होते, बट यस दिखाना तो दिखा दिया। और भाई फिर निकालते हैं APU की जान, साइबरपंक टेस्ट करके प्रीसेट रखा है मीडियम पे और FSR यहाँ पे हमारे को मिलता है वो क्वालिटी पे रख दिया, लेकिन रे ट्रेसिंग अभी हमने ऑन नहीं करी। एंड साइबरपंक के अंदर हमारे को आराम से 35-40 एवरेज FPS मिल रहा है। एंड अगर FSR की क्वालिटी या परफॉर्मेंस देखोगे तो 8 to 10 FPS का बूस्ट हमारे को उसके अंदर मिल ही रहा है। और उसके बाद मेरे दिमाग में आया चलो रे ट्रेसिंग भी टेस्ट करके देख ही लेते हैं। यहाँ पे हमने रे ट्रेसिंग को मीडियम पे रखा, ज्यादा नहीं खींचा। एंड यहाँ पे परफॉर्मेंस कह दिया भाई APU ने ना भैया मेरे बस का नहीं है, <laughs> और भाई सीधी सी बात है, ये बैठता भी नहीं। रे ट्रेसिंग है बहुत ही ज्यादा GPU intensive task है, बहुत ही ज्यादा मतलब है तो इसके अंदर भी रे ट्रेसिंग की परफॉर्मेंस, बट वैसा नहीं है ना कि आप डेडिकेटेड गेम वगैरह ही मतलब खेल लो इसके ऊपर, वो भी साइबरपंक जैसा। एंड then test कर रहे हैं हम हॉगवर्ट्स लेगेसी, यहाँ पे मीडियम प्रीसेट रखा है, FSR का सिनेरियो सेम है, और हॉगवर्ट्स लेगेसी जैसा इतना डिमांडिंग गेम 30-40 एवरेज FPS निकाल के दे रहा है मीडियम सेटिंग्स पे। और उसके बाद खेल रहे हैं गॉड ऑफ वॉर, एंड यहाँ पे प्रीसेट को ना ओरिजिनल पे रखा है, जो मतलब बेसिकली मीडियम ही होता है। एंड FSR का सिनेरियो भी इसके अंदर सेम ही है, 40-50 एवरेज FPS मिल रहा है आराम से, बढ़िया मीडियम लेवल की गेमिंग आप कर सकते हो। Then lastly हमारा लास्ट ऑफ अस, एंड इसमें प्रीसेट रखा है लो, क्योंकि ये बहुत ज्यादा GPU intensive है, और FSR का सिनेरियो इसके अंदर भी सेम है। और last of us low settings पे 40-50 FPS भाई मतलब प्लेबल FPS। ये पूरा मतलब जब सारे गेम टेस्ट करते हुए देखा ना कि APU ऐसी परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है, वो भी आज की डेट में, तो ये भाई बहुत बड़ी चीज है। एंड अगर बाद में ज्यादा तगड़े लेवल की गेमिंग करनी है और कुछ आपको टास्क करना है तो GPU लगाने का ऑप्शन तो है ही फिर भी। बट यस, एक चीज मैं कहूंगा, 1080p पे लो टू मीडियम लेवल की गेमिंग आपको करनी है, इस APU पे आप आराम से कर सकते हो। सारे गेम टेस्ट देख के आपको आइडिया लग ही गया होगा। तो भाई ये था इसका पूरा रिव्यू AMD Ryzen 7 8700G। और अगर आपको 8500G या 8600G का भी रिव्यू चाहिए डेडिकेटेड तो आप कमेंट करके बता सकते हो। मेरा 8700G ज्यादा टेस्ट करने का मन था क्योंकि अच्छी खासी परफॉर्मेंस के साथ आता है जैसा आपने देखा। तो आपको डेस्कटॉप बिल्ड करना है विदाउट ग्राफिक्स कार्ड तो इस APU के लिए आप जा सकते हो, या small form factor PC build करना है उसके अंदर भी 8000 सीरीज के APU काफी सही से परफॉर्म कर जाएंगे। और इन सब के साथ AMD Ryzen AI technology आपको मिल रही है। फ्यूचर में AI वाले जितने सॉफ्टवेयर आएंगे आपका PC AI ready होगा। और इसके साथ आपको AMD precision boost technology का भी सपोर्ट मिल जाएगा। इसमें क्या होता है, जो नॉर्मल वोल्टेज होती है ना आपके CPU की, उससे ज्यादा वोल्टेज पे चल पाएगा ज्यादा लंबे समय के लिए, एंड आपको परफॉर्मेंस भी बढ़िया निकाल के देगा। बेसिकली ऑटोमेटिकली ओवरक्लॉक कर देता है आपके CPU को अगर आपके मदरबोर्ड में क्षमता होगी उसको झेलने की। और बाकी AMD FSR 3 का यहाँ पे हमारे को सपोर्ट मिलेगा, AMD Fidelity FX super resolution, यानी कि आपको ज्यादा फ्रेम रेट मिलेगा गेम के अंदर। और जिसको AMD FSR का आइडिया नहीं है, इसके अंदर एक्चुअली होता गया है कि आपका गेम लोअर रेजोल्यूशन पे चल रहा है, उसको अपस्केल करके आपकी स्क्रीन पे दिखाया जाता है, इससे ज्यादा फ्रेम रेट मिलता है क्योंकि एक्चुअल तो कम रेजोल्यूशन पे चल रहा है ना वो, लेकिन वो पिक्सेलेशन या वो लो रेजोल्यूशन आपको पता भी नहीं लगता। और डिफरेंस आपने FSR का गेम टेस्ट में देखा है कि कितना क्रिएट करता है वो। और इसके अंदर हमारे को AMD fluid motion frames का भी सपोर्ट मिलता है, जिसके अंदर हमारे AI generated frames add किए जाते हैं, गेम के अंदर ज्यादा FPS मिलता है स्मूदर परफॉर्मेंस के लिए। एंड यस, ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बोल रहा था, PCI Gen 4 का सपोर्ट हमारे को इसके ऊपर मिलता है, जबकि मेरा मानना था PCI Gen 5 होना चाहिए था, because 2024 चल रहा है और जितने भी लेटेस्ट ग्राफिक्स कार्ड है PCI Gen 5 वाले हैं। अब ऐसा नहीं है कि PCI Gen 5 वाला आप कार्ड लगाओगे इसके PC build के साथ तो वो चलेगा नहीं, कार्ड तो चलेगा लेकिन वो PCI Gen 4 वाली बैंडविड्थ स्पीड पे ही चलेगा, क्योंकि उतनी बैंडविड्थ हमारे को नहीं मिलेगी इस CPU के साथ। एंड अगर आप भी आज की डेट में एक एंट्री लेवल PC build करना चाहते हो, जो सारे टास्क मैंने आपको बताया वो आपको करने हैं, तो AMD के 8000 सीरीज के APU के लिए आप जा सकते हो। आज की डेट में मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जैसा आपका बजट हो उसके लिए आप जाओ। मैंने 8700G review करा, बाकी Ryzen 3 और Ryzen 5 के ऑप्शंस भी हैं, वो भी आप चेकआउट कर सकते हो। एंड आपके क्या थॉट्स हैं इन APUs के बारे में वो भी आप मेरे को कमेंट करके बताना। एंड ऐसी वीडियोस पसंद आती तो भाई साहब सब्सक्राइब मारो, वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो, और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।